करते हैं। सबसे पहले हम अपना डो रेडी कर लेते हैं। मैंने ढाई कप मैदा लिया है, इसके अंदर वन टीस्पून मैंने शुगर ऐड की है, मैंने पिसी हुई चीनी डाली है। हाफ़ टी स्पून मैं इसके अंदर सॉल्ट का डाल रही हूँ। टू टीस्पून मैं ईस्ट शामिल करूँगी, ये इंस्टेंट ईस्ट है, इसको अलग से डिज़ोल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये इस तरह से भी बहुत अच्छे से राइज़ हो जाता है। टू टेबल स्पून मैं इसके अंदर ऑयल के डाल रही हूँ। इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मैं डो को नीम गर्म दूध के साथ गूंद रही हूँ। नीम गर्म दूध के साथ बहुत सॉफ्ट और अच्छा डो रेडी होता है। आप चाहें तो आप पानी के साथ भी डो बना सकते हैं, लेकिन अगर आप पानी के साथ डो बनाएँ तो फिर आप इसके अंदर two tablespoon dry milk powder के ऐड कर दें ताकि हमारा बहुत अच्छा सॉफ्ट डो रेडी हो। इसके अंदर साथ साथ थोड़ा थोड़ा सा दूध ऐड करती जा रही हूँ और अपना डो रेडी कर रही हूँ। ये एक ग्लास दूध के साथ हमारा डो बहुत अच्छे से रेडी हो जाएगा। अगर आपको लगे कि अभी इसमें मज़ीद ज़रूरत है तो आप इसके अंदर नीम गर्म पानी भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन ये एक ग्लास दूध के साथ बहुत अच्छे से डो रेडी हो जाएगा। डो को गूंदते हुए तकरीबन पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। हमारा डो बहुत हद तक रेडी हो चुका है, ये आप देख रहे हैं। अब ये हाथ के साथ चिपक नहीं रहा, ये इतना ही सॉफ्ट हम गूंदेंगे। अब मैं इसके ऊपर ऑयल लगाकर तो इसको कवर करके दो घंटे के लिए राइज़ होने के लिए छोड़ दूंगी। वेदर पे डिपेंड करता है, गर्मी के मौसम में ये बहुत जल्दी राइज़ हो जाता है, लेकिन ठंडे मौसम में ये थोड़ा टाइम लेता है। आप इसको चेक कर लें कि आपका डो कितने टाइम में राइज़ हो रहा है और फिर हम इसके साथ अपनी ब्रेड रेडी करेंगे। हम अपनी चिकन की फिलिंग रेडी कर लेते हैं। मैंने इस तरह से पूरा ब्रेस्ट लिया है ताकि जब हम इसको श्रेड करें तो हमारा चिकन बड़े बड़े रेशे में आए। आप चाहें तो आप इसको छोटे क्यूब्स में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं इसको इस तरह से ही बॉईल करूँगी और फिर श्रेड करके इसको यूज़ करूँगी। पैन में मैंने टू टेबलस्पून ऑयल डाल दिया। इसके अंदर मैं ये एक लार्ज साइज़ का प्याज है जिसको मैंने चॉप कर लिया है, इसको डालकर मैं हल्का सा सौते करूँगी। बस एक से दो मिनट के लिए ही हम इसको सौते करेंगे, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं करेंगे और इसका कलर भी चेंज नहीं करेंगे। वन टीस्पून मैंने इसके अंदर पिसा हुआ धनिया डाला है। इसके अलावा वन टीस्पून पिसा हुआ ज़ीरा है। वन टीस्पून मैं ब्लैक पेपर ऐड करूँगी इसके अंदर। आप थोड़े से रेड चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। इसके अलावा वन टीस्पून मैं इसके अंदर तंदूरी मसाला शामिल कर रही हूँ। आम जो ब्रेड आप खाते हैं उससे ये टेस्ट में बिल्कुल डिफरेंट ब्रेड बनेगी। वन टीस्पून सॉल्ट, सबको हम अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा कुक कर लेंगे। बहुत ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं इसके अंदर एक टेबलस्पून दही का शामिल कर रही हूँ। क्योंकि हम tandori chicken bread बना रहे हैं, इसलिए मैं तंदूरी मसाले के साथ दही इस्तेमाल करने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। इसको भी अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर हम इसके अंदर चिकन शामिल करेंगे। मैंने इसके अंदर quarter teaspoon red chilli powder का ऐड किया है। मैं ब्रेड थोड़ा सा ज़्यादा स्पाइसी करना चाहती थी, ये ऑप्शनल है। अगर आप चाहें तो आप रेड चिली पाउडर ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये वैसे भी बहुत मज़े की बनेगी। ये बॉयल एंड श्रेडेड चिकन है। ये देखिए, ये कितने बड़े बड़े रेशे हैं और ये ब्रेड में बहुत अच्छे लगते हैं। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारे सारे स्पाइसेस का जो फ्लेवर है वो चिकन के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। ये मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब इसके अंदर मैं सब्ज़ मिर्चें और धनिया शामिल करूँगी। ये दो सब्ज़ मिर्चें हैं जिनको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है और थोड़ा सा फ्रेश कोरिएंडर है। इसके साथ इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है और लुक भी बहुत अच्छी लगती है। इसको भी अच्छे से मिक्स करने के बाद हम अपनी फिलिंग को ठंडा कर लेंगे। फिलिंग को हमेशा ठंडा करने के बाद ही यूज़ करें, गरम के साथ ब्रेड ख़राब हो जाती है। डो हमारी राइज़ हो चुकी है, तकरीबन ये दो घंटे में राइज़ हुई है। ये देखें, ये फूल कर डबल हो गई है और कितनी सॉफ्ट डो है। इसको हम दोबारा से थोड़ा सा इस तरह से गूंद लेंगे ताकि इसके अंदर जो एयर है वो निकल जाए और फिर हम इसको रोल करके तो अपनी ब्रेड बनाएंगे। किसी फ्लैट सरफेस पर आप डो को इस तरह दो से तीन मिनट के लिए बहुत अच्छे से गूंद लें। आप इस डो के साथ दो बड़ी ब्रेड भी बना सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है कि आप किस साइज़ की ब्रेड बनाना चाहते हैं। मैं विदाउट oven बना रही हूँ, इसलिए मैं छोटे साइज़ में बनाऊंगी और oven में आप बड़ी ब्रेड बना सकते हैं। मैंने इसको फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है और मैं इसके साथ फोर चिकन ब्रेड बनाऊंगी। इस तरह से अब इसको हम रोल कर लेंगे। डो के ऊपर हल्का सा मैदा डस्ट करने के बाद इस तरह से हम इसको बेल लेंगे और इसको हम ओवल शेप में बेलेंगे। क्योंकि हम लॉन्ग ब्रेड बना रहे हैं तो इसलिए हम इसको गोल रोटी की तरह से नहीं बेलेंगे। इस तरह से इसको बेल कर और फिर हम इसके ऊपर चिकन स्प्रेड करेंगे। इस तरह से ना ये बहुत मोटी है और ना ही बहुत ज़्यादा पतली है। अब मैं इसके ऊपर चिकन डालूंगी। चिकन की फिलिंग हमारी ठंडी हो चुकी है। इस तरह से आप जितना चिकन डालना चाहें आप ज़्यादा ही फिलिंग डालें। जितना ज़्यादा आप चिकन डालेंगे ब्रेड उतनी ज़्यादा मज़े की लगेगी। इसको अच्छे से सारा फैला दें।
हम इसको दोनों साइड से इस तरह से काट लेंगे। आप नाइफ़ के साथ भी काट सकते हैं। मैं इसको पिज़्ज़ा कटर के साथ काट रही हूँ। इस तरह से इसको काटने के बाद अब हम इसकी इस तरह से ब्रेड रेडी करेंगे। ये दोनों साइड से इस तरह से उठाते हुए इसको एक हम इस साइड से लेंगे और एक इस साइड से, और इस तरह से हम अपनी ब्रेड रेडी कर लेंगे। इसकी फिलिंग जो आम आप चिकन ब्रेड बनाते हैं उससे काफ़ी डिफरेंट है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। आप भी ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये ब्रेड की रेसिपी कैसी लगी। एक मैंने पहले से बना ली थी, इस तरह से मैंने इसको पिज़्ज़ा ट्रे में रख दिया है। इसको मैं फाइव मिनट्स के लिए दोबारा से कवर करके रख दूँगी। फाइव मिनट्स के बाद अब मैं इसको बेक करूँगी। मैं इसके ऊपर अंडे का ब्रश कर रही हूँ। अंडे के अंदर मैंने थोड़ा सा मिल्क शामिल किया है और इसको मैं ब्रश की मदद से पूरी ब्रेड पर अच्छे से लगा दूँगी। इसके साथ इसका कलर बहुत अच्छा गोल्डन आता है। इसको अच्छे तरीके से हम कवर करेंगे। इसके बाद इसके ऊपर मैं ये कलौंजी और थोड़े से वाइट तिल डालूँगी। इस तरह से अब थोड़े से मैं ये वाइट सेसमी है, इसको मैं इसके ऊपर पूरी ब्रेड के ऊपर अच्छे से स्प्रिंकल करूँगी और फिर इसको बेक करूँगी। इसको बेक करने के लिए ये मैंने एक बर्तन लिया है, खुले मुंह की देचकी ली है। इसके अंदर मैंने एक स्टैंड रख दिया है। इसको मैंने फाइव मिनट के लिए प्री हीट कर लिया है। अब मैं इसके अंदर ये ब्रेड रख के तो इसको कवर करके तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दूंगी ताकि ब्रेड बेक हो जाए। को बेक होते हुए तकरीबन 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। ये आप देख रहे हैं ये राइज़ होना शुरू हो गई है। इसको हम मज़ीद 20 मिनट तक अभी बेक करेंगे। तकरीबन 20 मिनट हो चुके हैं और हमारी ब्रेड बहुत अच्छे से रेडी हो चुकी है। ये आप देख रहे हैं कि इसके ऊपर कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है। आप विदाउट oven भी बहुत अच्छी ब्रेड रेडी कर सकते हैं। मैं इसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगा रही हूँ। आप बटर भी लगा सकते हैं, जो आपको पसंद हो आप लगा लें। इसके साथ ब्रेड के ऊपर एक बहुत अच्छी सी शाइन आ जाती है और ये बहुत देखने में भी अच्छी लगती है और खाने में भी मज़े की लगती है। देख रहे हैं इसकी लुक कितनी अच्छी है। ये बिल्कुल ऐसे ही बेक हुई है जैसे कि oven में बेक होती है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी और मुझे इसका फीडबैक दीजिएगा। आपको काट कर दिखाती हूँ। ये बहुत सॉफ्ट बनी है और बैक साइड से भी ये बहुत अच्छी बेक हुई है। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी आज की ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दें। Thank you. अल्लाह हाफिज़।